हेलो मैं यूटीब फैमली कैसे हो उम्मित करती हूं आप सभी अच्छी होंगे अभी साम के बज रहे हैं पांच तो यहां पर मैं सामान हो था और उन्हें निकाल के रख दे रही हूं अभी मैंने बेटी को छोड़ा था फी तूसन उसके वाद मैं सो चलो यह सामा रखा हूँ आधाल शोली चावल ईनको में ढिटबे में भर नेती हूं जब बच्चे जाते हैं तूसके वाद में थोड़ा चुटा मोटा काम होता है जो भी मैं कर लेती है जो बच्चों के बोतल खराब हो जाती है पीने वाली बोतल होती है पानी की ये खराब हो गए तिक अधकन तूट गया था इसे भी मीनद रख लिया और बडूं की राजमा ऐसी बोतल भी काम आ जाती हैं कभी कभी इसमें आप हरी मिर्च भी रखोगे ना भरके डांट्रे तोड़के वह भी बहुत सच रहती तो इसमें भर दी हमने हरी वाली दाल मुंगी जो साबुत होती है यह ले कैज़े सुभाई नास्ते के लिए बनाने के लिए फैंट तो जल्दी मिल जाता सामन और अच इसमें देखता भी रहता है अगर आप ब्रैसे आरे डुबे में भादेता ना जो मोट वाला होता उसमें देखते भी नहीं है तो आधिकलो राज में पूरी बोतल में आ गए थोड़ी से बचे होने मैं छोली में डाल दूंगी छोले के साथ बन जाएंगे तो बस मैंने यहां अब मेरे पाध है क्याया टायम रहता है तो मैं यहीं काम करती हूं बस और बोतलों में टेलिवा कम उ गया था मैयं चलो इसमें टेली टेल कर लेती हूं ऐसाभ तो सामब करनाने बैड़ते हैं तो फिर नहीं रहता है प् dent करने का मन भी करत तो बैस अभी इनको मैं यहां पर सामन भर दूंगी तेल भी भरना मुझा भी रिफाइंडी भरना है और उसके बाद बच्चों की ड्रेस भी दूबनी है और ऐसा था सौमार को मैं पहन गी थी मंगल को भी पहन गई थी तो मैं दुलानी था बुद्धवार का एकादस्टी प कपड़े होती तो मैं हातों से दूल देती हूं वरना अगर ज़्यादा कपड़े होती तो बहुती मसीन लगाती हूं लेकिन कभी-कभी हाथ दुने का मिन करना आता है और ड्रेस ज़्यादा गंदी नहीं होती हैं बच्चों की एक छुटी वाली वेटी उसके थोड़े ज् यहएंगा उन्पे जो महरी जब जब जाता फिर फूरा वहाता साफ होता है तो हमारे जो इसमें बाद्टरूम इसमें ज्यादा सस्थ नहीं है वहिए इतना ही थोड़ा सा और आगे बड़ा है लंबई-लंबा हमार माकान ने ज़ुत से ज़्यादा है यह. दुनोलग अबड़ी वाली नहीं जा रही है,ुसकी आज़ा है तो आरह हम है। मैं खुझसे नहीं बेज रहा हुँ चुर्छ लिखे ठीमा और भी खाना ठीक से भी न खा रही है। तो इसलिए मैंने अभी उसको मुला भेजाने इसको पर उसकी ड्रेस को दुल के रख दे रहे हूं कि तब ही जाएगी तो पहन जाएगी छोटी वेटीव जा रही है और पढ़किया भी आ जाती है थोड़ा से उसका मन नहीं होता है लेकिन फोड़ा सा डार दो तो चली जाती कि आराम से लिए और पढ़के आती तो बहुत जाता होती है बच्चों को अगर थोड़ा धमका के रखोगे तो ऐसा इसकोल चले आते हैं अगर थोड़ा सा प्यार कर दो फिर ना फिर तो जाते नहीं है तो बच्चों को अगर छोटी से उमर में अगर उन्हें पढ़ाना ल रहे जाएगी और घर पर रहेंगे बच्चे तो कुछ भी सीखने पाते हैं ट्वेस टीवी देखेंगे खेलेंगे तो इससे अच्छा है कि उन्हें स्कूल भेज़ दो कुछ तो कुछ नस तो सीख की आएंगे कपड़े तो बैस मैंने यहां पर धुल लें अब इन्हें सुकाना रहका है और बसिंग मुष्ण ड्राय कर दूंगी तो जल्दी से सूख जाएंगे अब थोड़ी वैसे भी थोड़ा गर्मी से हो रही है तो सूख जाते हैं कपड़े ड्रेस का कपड़ा वैसे भी ज्यादा मैंने पैंटों का ज्यादा भारी होता है और बुरसट का हलका होता है तो उसके बाद बस मैं खाना बनाने आ गई थी यह कड़ाई जो है काली-काली इस तरीके से हुरी है मैंने इसमें पापट सेख लिये थी दिन में तो यहां पर ब प्याज का पेश्ट कितना सफेद लग रहा था तभी मैंने पीश आता तो बहुत जाद सफेद लगाता और मैं लोग की कड़ाई में बना रही हूं क्योंकि छोले थोड़ी से काले भी हो जाएंगे तो भी चल जाएंगे खाने में मुला कोई भी उड़ नहीं करेंगे दिक तभी हमने सबसारे मसाले डालने चाहिए और यह प्याज की इसमें लाती तो किसी की तुना पसंदी भी नहीं लगती है तो मुझे कभी कभी किसी किसी सब जिंदों बहुत बेका लगता है यह प्याज का पेश्ट तो बैस मैंने यहां पे अच्छी से खदक पड़े इसमें पका लिया है इसमें डाल दे गूल की मसाले मसाले यहां पर डाला है मैंने हल्दी पाडल धनिया पाडल लाल मिर्च पाडल गरम मसाला डाल दे थोड़ा सा और डाल दे मैं थोड़ा सी काली मिर्च बस तो यहां पर मैं हरी मिर्च नहीं डाल रही है इसलिए मैं यहां पर ल अच्छे से प्राइब करके थोड़ा सा भून गी उसके बात कर दूंगी पानी ज्यादा पतले नहीं करूंगी पस्तों देखेंगी इतना पानी कर दिया थोड़ा और एड़ करूंगे इसमें पानी पानी अपने अंसर कर सकते जितना डालना चाहते तो बस देखी अभी 10 मिट बाद मैंने देख दो छुले कि सब्जी कुछ इस तरीका कलर आया हुआ है और लोग की कड़ाई में बहुत जाद सुंदर बने थे खानी में बहुत जाद टेस्ट बने थे तो फ्रेंट वीडियो अच्छा लगो तो लाइक से कमेंट कर देना और मैं इस वीडियो को यहीं करूं कि कल मिलेंगे नहीं वीडियो में बाई वाई अच्छा लगो तो लाइक देख